संगीत, जी हाँ, एक ऐसा ज़रिया है जो दिलों को जोड़ता है और इसके साथ ही कहीं ना कहीं संगीत से जुड़े जो लोग होते हैं उनमें एक शिद्दत होती है, वो काम अपना शिद्दत से तराशते हैं और एक साधना जुड़ी होती है उससे। अक्सर कई बार हम सोचते हैं कि क्या इस तरह से जो तमाम संगीत की धुनें बनाते हैं ये लोग होते कैसे हैं। आज हमारे साथ KK मौजूद हैं और सफ़र जो उनका रहा है वो अक्सर लोगों तक नहीं पहुंच पाया है। KK, बहुत बहुत स्वागत ETV की इस सिने लम्हे में हम आपको पाकर बहुत खुश हैं।
Thank you, thank you Prashant, बहुत खुशी है मुझे भी।
जिस तरह से हम देखते हैं आपके सफ़र को, दिल्ली से शुरुआत होती है, मुंबई में सफ़र जारी रहता है।
<laughs>
ये सफ़र कहाँ से शुरू हुआ, क्या हुआ कि आज आप संगीत की दुनिया में हैं?
जी प्रशांत, एक्चुअली जो मम्मी डैडी हैं वो केरल के हैं, अ, मैं हूँ केरल का। वो दिल्ली आए थे 1952 में। कि सफ़र की बात हो रही तो मैं पूरी बात करूँ।
हम्म।
और अ, मैं पैदा हुआ दिल्ली में और अ, बचपन से मुझे बस ये जो है संगीत का एक जो है लगाव रहा है। अ, मेरी जो मम्मी है, अ, वो म्यूज़िक उन्होंने खुद जो है स्कूल टाइम में शोज़ किए हैं, परफॉर्मेंसेस किए हैं, डांस ड्रामा किया है।
हम्म।
और जो माय मॉम्स मॉम, ग्रैंड मदर जो है वो म्यूज़िक टीचर थी। तो मैं जो है मुझे लगता है कि मुझे जो है ये जो भी है वहीं से आया है, जो म्यूज़िक की जो ब्लेसिंग है उन्हीं से आई है, क्योंकि मैं सीखा नहीं हूँ, पर बचपन से मुझे जो लगाव रहा है, अ, मुझे अभी भी याद है मेरी मम्मी गाती थी, अ, भजन वगैरह गाती थी जो मैं बचपन में सुनता था। तो डैडी जो है पहले एक कैसेट रिकॉर्ड जो है ख़रीद के लाए थे, तो रिकॉर्ड करते थे मम्मी को, और मुझे भी बड़ा शौक होता था ये क्या चीज़ है, और वो गाती थी और रिकॉर्ड करके सुनते थे। मैं कहा वाह ये तो मैं भी गाऊंगा।
<laughs>
तो छोटे से मतलब माय मॉम सेज कि मैं जब छोटा था, maybe three four years old, मैं गाने जो है गुनगुनाना शुरू हो गया था।
हम्म।
और सबसे पहले जो है मेरा कॉन्सर्ट जो मैंने लाइव जो परफॉर्म किया था एक स्टेज पे ऑडियंस के साथ, मेरे स्कूल में ही था।
हम्म।
और मेरा जो स्कूल है, मैं कह सकता हूँ माउंट सेंट मैरीज दिल्ली कैंट जो है, वहाँ पर मुझे एक बहुत ज़्यादा एक प्रोत्साहन, एक इनकरेजमेंट, वो हर आर्टिस्ट के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि वो बिगिनिंग में उसको खुद को महसूस तो लगता है सबको, लेकिन विश्वास जो होता है ना वो बढ़ाने के लिए, जगाने के लिए जो दोस्त होते हैं, टीचर्स होते हैं, उनका बहुत एक बड़ा हाथ रहता है।
बहुत बिल्कुल।
अगर वो, अगर आप गा रहे हो, अगर आप अच्छा भी गा रहे हो, कोई हाँ ठीक है भाई अच्छा है, तो और इधर देख ले, कोई दूसरा कोई कहे अच्छा यार बहुत अच्छा गाते तुम, तो दो तीन गाने और सुना दो और कोशिश करो, तो एक तुमको लगता है कि अच्छा चलो कुछ बात है।
हम्म। हम्म। <laughs>
तो अर्ली डेज मैं कहूँगा दिल्ली में जो है बहुत अच्छे मेरे निकले।
हम्म।
मैं स्कूल में जब था परफॉर्म करता था और स्टेज पे गाता था, मुझे लोगों से एक बहुत अच्छा एक रिस्पांस मिलता था, तो मेरे को लगता है ये बहुत अच्छा है यार, ये गाना बहुत अच्छा काम है।
हम्म।
पर उस वक्त मुझे ये नहीं मालूम था कि मैं आगे चल के singer बनूंगा।
बिल्कुल ठीक है, चलें स्टार्ट करें।
हम्म,
क्योंकि हर आर्टिस्ट जब वो शुरुआत करता है, जैसा आपने बताया, एक वक्त ऐसा आता है जब वो टूट भी जाता है।
हाँ,
कई बार ऐसा होता है कि यार ये चीज़ें ठीक नहीं हो रही, वो वक्त भी रहा होगा।
हाँ, हाँ। हाँ यार वो तो हुआ था, मतलब स्कूल के बाद था ये।
हम्म, हम्म।
जब कॉलेज में घुसा तो बैंड से अलग अलग। पहले मैं Hindi गाता था, फिर कॉलेज में इंग्लिश शुरू हुआ तो रॉक बैंड बजाता भी था, ड्रम भी बजाता था और मज़ा आने लगा।
हम्म।
और फिर मैं चाहता था कि मैं इसको परस्यू करूँ, पर क्या हुआ उन दिनों में आई फेल इन लव, तो मुझे लगा कि मेरे को शादी कर लेनी चाहिए।
हम्म।
We both were together for long time before that.
hmm.
और <clears throat> शादी करने के लिए मतलब उस वक्त ज़रूरी था कि एक जॉब पकड़ लूँ, एक हाथ पे कुछ काम हो, तो मैंने एक जॉब कर लिया।
हम्म।
अब वो जॉब जो है वो मेरे मतलब it was not my space at all, it was a marketing job.
hmm.
मैं ज़िंदगी में यार ये बात कभी मेरे को समझ नहीं आती कि कोई किसी चीज़ को कैसे बेच सकता है, ज़रूरत ना हो तो, है वो बात मुझे अभी तक नहीं समझ में आई।
हम्म।
पर मैंने वो किया छः महीने के लिए काम और थोड़े पैसे कमाने लगा उस वक्त, क्योंकि उससे पहले जो था ये कॉलेज के टाइम में मतलब जो होता है ना, it's not much of money है, कोई कॉन्सर्ट कहीं पर कर लिया है, थोड़े पैसे कमा लिए, या फेस्टिवल में फर्स्ट प्राइज़ जीत लिया तो थोड़े पैसे कमा लिए, दैट्स नथिंग सीरियस।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब वो जॉब मैंने किया और शादी हुई थी मेरी, उसके बाद मेरे को बहुत बेचैनी होने लगी दो तीन महीने में, और मैंने एक दिन जॉब छोड़ दिया और मैं बस बैग वैग सब रख के घर आ गया।
हम्म।
I was staying with my parents at that time.
hmm. हम्म।
वो वो दिन जो था एक मुझे अभी भी याद है कि हालांकि मैंने एक काम ऐसा किया कि मैंने जॉब छोड़ दिया, लेकिन मेरे लिए अंदर बहुत एक सुकून, बहुत एक ऐसा लगा कि मैंने भार एक जो है हटा के रख दिया है।
हम्म। हटा दे।
पर रास्ता मेरे को नज़र आ रहा था, लेकिन किस तरीके से जाना है वहाँ पर नहीं मालूम था। मेरे को एक एक अजीब सी बेचैनी थी, एक अजीब था यार मैंने यार सब तो छोड़ दिया, मेरे को करना तो यही है, पर मैं कैसे करूँ, क्या करूँ।
हम्म। हम्म।
I went back home, told my dad कि पापा मैंने काम छोड़ दिया, मेरे को यही करना है म्यूज़िक। तो डैड ने कहा अच्छा। तो एक अजीब सी मेरे को लगा कि कहीं डांटेंगे तो नहीं, या ऐसे लगे कि यार क्या कर रहे हो यार तुम, यार शादी हो गई तुम काम छोड़ दिया।
हम्म।
But he didn't say anything. मेरे को ये लगता है कि हर माँ बाप को एक अपने बच्चों को समझना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो वो बच्चे डर जाते हैं और कभी गलत काम कर लेते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो मेरे पापा ने मुझे यही कहा कि भाई तुम्हारी ज़िंदगी है, ठीक है, तुमने तय कर लिया तुम्हें ये करना है तो करो, but make sure that you give it all you have.
हम्म।
मैंने कहा डैड मैं इसलिए छोड़ के आया हूँ क्योंकि थोड़ा I can give it all I have, whatever I have in my ability to do, मैं म्यूज़िक यही करूँगा।
hmm. हम्म।
और वो दिन मुझे अभी भी याद है कि मैं जब काम छोड़ के जब मैं आया और एक जो अजीब सी मेरे अंदर टर्मोइल चल रही थी ना, पापा से बात करने के बाद जो टर्मोइल सब कुछ क्लियर हो गई और जो मेरे को बिल्कुल एक नज़र आने लगा साफ दृश्य कि, कि यार मेरे को मेरे को म्यूज़िक करना है, I have to get myself keyboard, start producing, मतलब छोटा मोटा काम करूँ, बिगनिंग में पैसे कमाऊँ और फिर क्या करना है, क्या है ना, हम लोग ज़्यादा प्लान करते हैं लाइफ में तो प्रॉब्लम होती है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
प्लान ज़्यादा मत करो, अभी नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए देखना चाहिए। अभी तो ये तो नहीं सोचती मेरे को वहाँ पहुँचना है तो मेरे को यहाँ तो पहले एक स्टेप तो लेना पड़ेगा कि मैं सीधा तो वहाँ तो छलांग नहीं मार सकता हूँ, हो ही नहीं सकता किसी के किसी के हिम्मत, नोबडी कैन डू दैट.
हम्म।
तो मैंने कहा चलो पहला स्टेप यही लेता हूँ।
और ऊपर वाले ने साथ दिया। My wife help me with with my endeavours in life, और वो एक स्टेप जो है बनता चला गया और ये रास्ता जो है सफ़र तय करता चला गया।
हम्म, हम्म। इस सफ़र में बहुत सारे लोग आपके साथ रहे होंगे और इस सफ़र में लुई बैंक्स कहीं ना कहीं बहुत सारे और लोग जुड़े रहे।
हम्म, हम्म। हाँ। हाँ।
क्या वो पहला मौका जो था जिसने कहा कि हाँ अब मुझे वो दिख रहा है कि हाँ मैं उस रास्ते पे जा रहा हूँ, वहाँ पहुँच जाऊँगा, क्या कुछ रहा?
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। जी, अ, मैं आया मुंबई 94 में, अ, और ऐसे ही आया गया था, बस एक छोटा सा बैग लेके।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा यार, my wife was expecting we having our first child, तो मैंने कहा आ जाता हूँ, मिल के थोड़े दिन के बाद वापस चले जाऊँ, क्योंकि वहाँ पर मैं काम शुरू कर दिया था, थोड़े प्रोड्यूसिंग जिंगल्स बना रहा था और जिंगल्स गा रहा था, एडवर्टाइजिंग।
hmm, hmm, hmm. हम्म, हम्म,
मैं खुश था, पैसे कमा रहा था, I was happy. But Mumbai आया और मैं एक दो गाने लेके आया था अपने बना के, इंग्लिश में थे।
हम्म,
मेरे को एल्बम बनाने का बहुत शौक था कि मैं अपना एल्बम करूँगा। फिल्मों का मुझे कोई शौक नहीं था उस वक्त।
हम्म, हम्म,
एक होता ना यार, अलग से जुनून होता है, मेरे को एल्बम करना है।
हम्म,
अच्छा चलो ठीक है करते हैं। मुंबई आया, सबको मिला, म्यूज़िक कंपनीज को जितने भी थे उस वक्त, Magna Sound, Crescendo, early early days, सबने सुना बहुत अच्छा गाते हो, बहुत अच्छा गाते हो, लेकिन ऐसा गाने का हमारे पास कुछ है नहीं अभी।
हम्म, हम्म,
जैसे होता ना, तसल्ली देते हैं, अच्छा गाते हो लेकिन इस स्टाइल का तो है नहीं हमारे पास, होगा तो कुछ बताएंगे।
हाँ।
तो मैं बहुत निराश हुआ, मैंने कहा चलो ठीक है। फिर मैं गया वापस, मैंने कहा यार सबको तो मिल लिया, कुछ हुआ नहीं। फिर मेरे को लगा कि मैं आया हूँ तो म्यूज़िक डायरेक्टर जो है एडवर्टाइजिंग में, जैसे आपने सही कहा, Louis Banks, Louis Banks, Leslie Lewis, Shiv Mathur, Ranjit Barot, ये सब उस टाइम में काफ़ी सारा काम जिंगल्स का करते थे।
हम्म, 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 हम्म,
और भी लोग थे अनगिनत, काफ़ी सारे जो उन्होंने मेरे साथ काम किया ओवर द ईयर्स। पर शुरुआत में मैंने इन सबसे मिला और उनको मैंने वो कैसे अपनी जो है सुनाई।
हम्म,
हरिहरन जी जो हैं वो मेरे मामा के दोस्त हैं, उन्होंने मुझे लेस्ली से मिलवाया एक्चुअली।
हम्म,
तो उन, उन, उनसे उनसे भी जाके मिला, उन्होंने कहा बहुत अच्छा गाते हो यार, ये वो बातें हुई काफ़ी। और फिर कुछ नहीं, एक महीना निकल गया, डेढ़ महीने, मैंने यार मैंने गलती तो नहीं कर दी।
हम्म,
अब मैं ज्योति को, माय वाइफ को, I am telling her that I think I should go back.
<laughs>
No you are not going back. उसका मुझ पे मेरे खुद से ज़्यादा यकीन था कि तू वापस नहीं जाना है, तेरे को यहीं पर टिकना है और यहीं पर कुछ होना है, यहीं पर होना है तेरा जो भी होना है। तो मैंने कहा अच्छा। रोज़ मैं परेशान, मैं कहता यार कुछ हो नहीं रहा है, कोई फ़ोन नहीं कर रहा है। फिर एक दिन अचानक से जिस दिन नकुल पैदा हुआ, मैं सन, उस दिन मेरे को लेस्ली के यहाँ से फ़ोन आया कि यार एक काम है, एक जिंगल है, तू आ जा।
वाह।
तो मैंने कहा वाह। अच्छा उस ज़माने पेजर वेजर फ़ोन तो होते नहीं थे।
<laughs>
अपने अंकल के यहाँ पर मैं रहता था दादर में, फ़ोन नंबर दिया हुआ था उनका, वहीं पर फ़ोन आया और मैं पहुँच गया सीधा स्टूडियो। अच्छा वो स्टूडियो पहुँचा, मैं तो जल्दी पहुँच गया जितने जो टाइम था उससे पहले। वहाँ पर सब रेडी हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, मैं बाहर बैठ के बैठा हूँ। फिर लेजी को मिला और फिर गाना सुना मैंने, बहुत अच्छा गाना। It was like a one minute ad advertising for Santogen shooting.
हाँ, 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 हाँ,
मेरे को बहुत अच्छा लगा। It was in English and I was very happy कि मेरे को अच्छा गाना मिला और मैं करूँगा।
हाँ,
वो गाना हुआ, और मैं बस गाना वो ख़त्म हुआ, रिकॉर्डिंग वॉर्डिंग करके मैं I went to the loo, वहाँ बाथरूम में था, बाहर कह रहे हैं यार कोई नया बंदा आया है।
हाँ।
अच्छा वो फ़ोन पे बात कर रहा है, हैं मतलब हाँ वो स्टूडियो के लैंडलाइन पे से फ़ोन पे बात कर रहा है कि कोई नया बंदा है कोई यार पता नहीं के क्या है, कोई दिल्ली से बहुत अच्छा गाता है।
<laughs> अब बाथरूम में। हाँ। हाँ।
अब वो किसी और से बात कर रहा है तो वो कुछ कुछ कह रहा है उसको।
हाँ।
फिर मैं नहीं नहीं बहुत अच्छा है यार, मतलब you have to hear him, mind blowing.
हाँ।
मैं बाथरूम में है भगवान ने मुझे ये आवाज़ सुनाई उसकी कि, कि मुझे खुद पे खुद पे भरोसा होने लगा कि मुझे लगे कि बेटा तूने अच्छा काम किया है, देख सुन सुन ले, मैं somebody is praising you.
<laughs> भरोसा हो जाए। हम्म।
मैं बाहर आया, मैंने जैसे कि मैंने कुछ सुना नहीं, <laughs> बाहर जाके बैठ गया।
<laughs>
उसके बाद गाना सुना, बहुत अच्छा लगा। उसके बाद Prashant, that was a day which started my career. उसके बाद से मतलब जो जिंगल्स की लाइन लगी, मतलब 94 से मेरा शुरुआत हुआ है, 94 के बाद धीरे धीरे शुरुआत, 95 में आई वुड से, तो मतलब I have done in the span of 5-6 years जो है 5-6 साल में मैंने कम से कम 3,500 जिंगल्स किए हैं इन 11 लैंग्वेजेस।
हम्म। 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 वाह।
तो वो जो है वो तजुर्बा बहुत कमाल का है। मतलब एक तो एडवर्टाइजिंग जो है ना बहुत अलग सा एक वेरी क्रिएटिव स्पेस है और बहुत चिल्ड आउट है, वेरी रिलैक्स्ड, वेरी क्या कहूँ, जैसे दोस्त लोग हैं ना सब लोग, खाते पीते गाने हो रहे हैं, वो मैंने बहुत एंजॉय किया।
हम्म। क्रिएटिव स्पेस आपको। हाँ। हाँ।
एक दूसरी बात उससे ये मेरे को महसूस हुआ कि जो एडवर्टाइजिंग है, जो फोकस का जो एक कहते हैं ना 30 सेकेंडर में आपको सारा कुछ करना है, वो सब मुझे I got to learn on the job.
हम्म। हम्म। hmm.
और वो मुझे इस फिल्म इंडस्ट्री में मुझे उस चीज़ ने बहुत हेल्प किया। मैं वक्त नहीं ज़ाया करता हूँ, आई नेवर वेस्ट टाइम।
हम्म। हम्म।
पहुँचा मैं, बातें होती हो तो मैं लिरिक्स लिख लेता हूँ, बैठे बैठे गाना लिख लिया, गाना सुनते हुए सुनते हुए मेरे को ना ये नहीं कि मेरे को जल्दी करना है, पर ये गाना मेरे को अपने अंदर जल्दी करना है ताकि मैं उसके साथ ज़्यादा वक्त बिता सकूँ।
हम्म। हाँ। बिल्कुल।
वो तजुर्बा जो है वो मैंने तब से सीखा है और वही मैं अभी भी रखता हूँ।
एक गाना पल, जो शायद हर दोस्त हर साथी सब गुनगुनाते हैं, वो कैसे मुमकिन हुआ?
हम्म। <laughs> यार प्रशांत, ये उन दिनों की बात है, 98 में सोनी म्यूज़िक जो इंटरनेशनल जो कंपनी है वो इंडिया में लॉन्च हो रही थी एंड दे वर लुकिंग उस वक्त for a debut artist in India.
हम्म।
बहुत बड़ी बात है वो। और काफ़ी सारे लोग थे सिंगर्स, मेरे दोस्त लोग हैं, काफ़ी लोग मिल रहे थे, बातें चल रही थी, हुआ हुआ हुआ, पर ऊपर वाले की रहमत मुझ पर पड़ी और उन्होंने मुझे चुन लिया।
हम्म।
तो मैंने साइन किया डॉटेड लाइन पे और मुझे वो डॉक्यूमेंट मैंने देखा कि for the next I think 5 साल का कुछ था कॉन्ट्रैक्ट, 5 या 7 साल का।
हम्म।
मैंने कहा ठीक है। और Sony music debut artist in India, हाँ मुझे अभी मैं पढ़ता हूँ, मुझे खुद के रोंगटे खड़े होते हैं कि मैं यार दिल्ली से आया, मैंने कहा चलो ठीक है कुछ कुछ करते निकल जाएंगे।
<laughs>
तो मैं इसलिए ये कह रहा हूँ क्योंकि पहला स्टेप तुम करो, अपने आप वो रास्ता निकल आता है।
हाँ। बिल्कुल।
और ये कोई लक, ठीक है, ऊपर वाले की रहमत तो होनी चाहिए, लक भी होता है, लेकिन एक होता है ना कि तुम्हारी चाह खुद की होनी चाहिए कि मेरे को कुछ करना है।
हम्म।
जहाँ तुम एक पॉजिटिव थॉट से आगे बढ़ते चले जाते हो ना, वहाँ खुद ब खुद रास्ता निकल आता है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
और ये मेरे साथ यही हुआ। लेस्ली ने, आ, मैंने सबसे एल्बम सबसे पहला जो ऐड किया था उसके साथ, उनके साथ, और फिर आ, ये एल्बम भी लेस्ली के द्वारा हुआ।
हम्म। हम्म।
महबूब भाई जो है लिरिक्स उन्होंने खुद लिखे थे, उनके साथ घर में बैठे बैठे हम गप्पे लगाते थे और सारा दिन एक बैठ के सारा दिन एक पल प्यार के पल ऐसे ही लिखा गया, यारों दोस्ती भी ऐसी, सारा दिन खाते पीते मस्ती मौज मस्ती में बाहर बांद्रा में रहते हैं तालाब के पास, वहाँ पर बैठे बैठे बाहर लोगों को देखते देखते, अच्छा क्या कि यार ये कैसा लगेगा, और फिर हम आपस में बात करते तो वो गाना लिखा हुआ है।
हम्म। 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 हाँ, हाँ।
तो एक जो है ना, एक ठहराव में आराम से, कोई टेंशन नहीं, कुछ नहीं, गाने सुनते हैं, कोई और गाने सुन लिए बीच में, और फिर ये धुन सुनते सुनते महबूब भाई लिखते थे।
बिल्कुल।
फिर रिकॉर्डिंग पे तो मतलब आई वाज, मैं अंदर से ना आई वाज वेरी हैप्पी कि मैंने कुछ अचीव किया है, क्योंकि ये सबसे पहला एल्बम, मैं चाहता था कि मैं एल्बम करूं, फिल्मों का मुझे शौक नहीं था उससे पहले, चाहता था कि मैं एल्बम करूं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और एल्बम रिलीज़ हुआ 99 में, और इत्तेफाक से 99 में तड़प तड़प के भी हुआ, वो भी लगभग सेम टाइम 98 99 में रिकॉर्ड हुआ।
हम्म।
अब ये होता ना दोस्त कि तुमने चाहा कि चलो एल्बम करना है, भगवान ने तुम्हें दे दिया, चलो ये कर, पर साथ साथ में भगवान ने मुझे फिल्मों का कभी फिल्मी जगत में जो है एक ऐसा महान गाना दे दिया तड़प तड़प के, जो गाना जो है बिल्कुल उसने एक ऐसा व्यक्तित्व मुझे दे दिया बिगिनिंग में कि लोगों ने कहा ये कौन आया ये नया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अच्छा कोई लोग मुझे कहता अच्छा तुम तो यार बिल्कुल बच्चे टाइप हो, अभी तो पहले की बात है ना, टॉकिंग अबाउट 98 90, इतना भारी भरकम गाना कैसे गा दिया।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा यार गाने में तो जो सोल होता है, सोल तो कोई बच्चा थोड़ी है, वो तो चले आ रहा है अर्जों से, कितने कितने जन्मों से तुम्हारा सोल तो वही है, तो वही चले जा रहा है, तुम्हारा तजुर्बा कितने सालों का है, कितने जन्मों का है।
बिल्कुल।
तो मैंने कहा ये तो it's a song, it's a God given song to me and I have to live it. और उस गाने ने जो है फिल्मी जगत का जो है दरवाजा दरवाजा जो है खोल दिया, and I did lot of film song after that. ये नहीं कह रहा हूँ मैं इस वक्त कि मैं उस वक्त नहीं चाहता था फिल्म ही करूँ, जब मैंने पहला गाना किया तब मुझे लगा कि यार ट्राई करता हूँ मैं दूसरों के साथ काम करके, मतलब मैं चाहूँगा कि आप मुझे गाना दें और मैं वो गाने को अपने अंदर खींच के मेरे को लगे कि इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, किसी और का गाना।
हम्म। तब एक हाँ। हम्म।
ऐसे कितने अनगिनत म्यूज़िक डायरेक्टर्स के साथ मैंने काम किया और मुझे लगा कि इन सब ने मुझे एक जो मैं हूँ, मेरा एक जो है कैरेक्टर, पर्सनैलिटी, मैं सिंगिंग, सबका योगदान बिल्कुल इक्वल है, मैं कह सकता हूँ ना। मतलब खुद तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, किसी और के गाने गाए हैं, तो वो योगदान जो है वो एक बिल्कुल क्या कहूँ मैं, एक ज़बरदस्त होता है म्यूज़िक डायरेक्टर और singer का।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
और जितने भी मैंने गाने किए, मैं कह सकता हूँ काफ़ी लोगों ने मुझे अपने चुनिंदा अच्छे अच्छे गाने दिए ओवर द ईयर्स, और उसकी वजह से ही मैं हूँ।
हम्म। और वो गाने ऐसे हैं कि हर कोई गुनगुनाता है और हर किसी का खास बन जाता है वो उनके किसी कुछ खास लम्हों में।
हाँ हाँ, कुछ ना कुछ, चाहे वो आपका तड़प हो या किसी का कोई आंखों में तेरी अजब सी हो या कोई भी हो, फेवरेट गाना है किसी का ना मेरा, तो वो जो है वो बहुत अच्छा लगता है यार दिल में।
आह, हाँ, बिल्कुल। दो गाने जिनका जिक्र मैंने किया, जैसे पल और यारों दोस्ती, उनको हमारे दर्शकों के लिए जरूर गुनगुनाइए।
हाँ हाँ ज़रूर यार, बिल्कुल। हम्म, हम्म। यारों दोस्ती बड़ी ही हसीन है, ये ना हो तो क्या फिर बोलो ये जिंदगी है, कोई तो हो राजदार, बेगरज तेरा हो यार, कोई तो हो राजदार।
और पल?
हम रहे या ना रहे कल, कल याद आएंगे ये पल, पल ये है प्यार के पल। चल आ मेरे संग चल, चल सोचे क्या छोटी सी है जिंदगी, कल मिल जाए तो होगी खुशनसीबी। हम रहे या ना रहे याद आएंगे ये पल।
एक अलग ही दुनिया में ले जाते हैं आप जब ये गाना गुनगुनाते हैं, और हम सभी जो अच्छे गाने वाले नहीं भी हैं वो भी कहीं ना कहीं कोशिश करते हैं और वो लम, लम्हे याद आ जाते हैं।
<laughs> कोशिश करते हैं। अरे वाह, अच्छी बात है। <laughs>
जुनून आपका, जिंदगी आपकी और उसमें ज्योति भी, क्या कुछ रहा उनका योगदान?
हम्म, हम्म, हम्म। सच कहूँ तो मैं जो हूँ ज्योति की वजह से काफ़ी हद तक आउट से हूँ। खुद की जो एक चाह होती है और क्या कहते हैं पैशन होता है वो तो अलग है, पर किसी और को तुम पे इतना यकीन होना कि तुम्हें खुद पे लगे कि यार, खुद को लगे कि नहीं मैं इसके लिए कोशिश करता हूँ।
हम्म,
क्योंकि मैं दिल्ली से जब मुंबई आया था मैं किसी को जानता नहीं था यहाँ पे, और मैं यार मैं ना मतलब लेट बैक करना गाय, मैं कोई ऐसा नहीं हूँ कि मैं जाऊँ और गेट के बाहर खड़ा रहूँ यार, ये करता रहूँ, कोशिश करता रहूँ, किसी को पकड़ के मैं गाना सुनाता हूँ, ऐसा नहीं होता मुझसे।
हम्म, हम्म,
अगर मुझे लगे कि अपना मैंने सुना दिया आपको, उसके बाद अगर मुझे लगे कि अगर आपको मेरी ज़रूरत है और आपको लगे कोई गाना मेरे लिए बैठता है तो आप बुलाएंगे तो मैं जाऊँगा, इतना ही मेरा यहाँ होता था।
हाँ। हम्म, हम्म,
पर ज्योति का जो था ये कहना कि you can't go back, you have to be here and you have to keep trying. एक ज़िंदगी में कोई हमसफ़र हो साथ जो तुम्हारे बैड टाइम्स, बैड टाइम्स मतलब जब टफ टाइम्स होते हैं ना, सब साथ होना, तो वो टफ टाइम तुम्हें टफ टाइम नहीं लगता, क्योंकि तुम्हें लगता है कि यार ये तो मेरे साथ है, ये है साथ तो क्या गिला, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, मैं सब कुछ झेल लूँगा।
हम्म, हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म,
तो अर्ली डेज इन मुंबई मेरे को याद है कि मैं जब आता था, ट्रेन में घूमते थे हम सब, बसों में घूम रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, चल रहे हैं जहाँ पर पैसे बच जाए।
हम्म,
तो हम इस वक्त जो है ना स्ट्रगल के बारे में नहीं सोचते हैं, क्योंकि लगता है कि यार सभी स्ट्रगल करते हैं, सबका अपना अपना स्ट्रगल होता है।
हम्म, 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 हम्म,
पर जब तुम बैठो अकेले कभी और सोचो कि मैंने ये सब किया है, तो you don't gloat over it, कभी ये नहीं हाँ मैंने ये सब कर लिया, पर ये लगता है कि अच्छा मैं उस रास्ते से निकला हूँ, मैंने किया ये सब, तो तुम और ग्राउंडेड होते हो, तुम्हारी ज़मीन पे और पाँव और ज़ोर से ज़बरदस्त टिकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तुम्हें लगता है कि यार मैंने ये सब किया है तो मैं कोई बहाव में बह नहीं जाऊँगा, क्योंकि मैंने वहाँ से निकला हूँ और मैं चाहता था कि मैं ये करूँ।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो अभी किसी उल्टी सीधी वजह के वजह, कोई उल्टी सीधी काम या उल्टा सीधा कुछ गड़बड़ करके उससे मैं अपने आप को और ज्योति के जो विश्वास को ख़राब नहीं करूँगा।
हम्म। हाँ।
मेरा कहने का मतलब है कि what you are doing in life there is reason for you to do that, है ना।
हम्म। बिल्कुल।
तुम आप उस पर विश्वास करते हो और तुम्हारे लगता है कि ये मेरे को सारा कुछ जो है अपना कुछ उसी पे न्यौछावर करना है, उसी पे मेरे को सारा कुछ फोकस करके मेरे को आगे बढ़ना है। और इतने सारे दोस्त बनते हैं, इतने सारे लिसनर्स, फैंस, फ्रेंड्स बनते हैं और तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है, बढ़ती रहती है वो।
हम्म।
और तुम एक स्टार या एक सेलिब्रिटी बन के नहीं रह सकते हो, एक कलाकार हो तुम, एक फनकार हो तुम, एक तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
हम्म, हम्म।
तुम कुछ गाते हो तो वो यहाँ पहुँचनी चाहिए बात। मतलब मैं कुछ गाऊँ तो ऊपर से गा दूँ और आपको अच्छा ठीक है यार गाना तो सुनते बहुत अच्छा है, पर वो बात अगर आपको दिल में लगेगी ना, आप गाना सुनोगे तो आप मुझसे कनेक्ट करोगे, दिल से दिल में बात होती है।
हम्म।
आप अकेले बेशक कहीं अकेले बैठो, कोई गाना सुनते हेडफोन पे, ये गाना लगता है तो आपको सुकून मिलता है ना, तो वो, वो मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
और मैं उसी के पीछे घूमता रहता हूँ कि उसी पीछे कहाँ यार कोई गाना मिले और मैं उसमें ऐसे घुस जाऊँ कि वो सुनने वालों को सुकून मिले, चाहे वो सैड गाना हो, फास्ट गाना हो, स्लो गाना हो, हैप्पी सॉन्ग हो या रोमांटिक सॉन्ग हो, उसको कहीं ना कहीं कुछ इमोशनल, सेंटिमेंटल कुछ, चाहे वो मैं सारे इमोशनल बता रहा हूँ, होने चाहिए।
हम्म, बिल्कुल।
I think she is my rock as far as I am concern. मैं ज्योति इज़ माई रॉक. मैं तो, मैं जब भी मुझे लगता है कि कोई डिप्रेशन होती है, कोई कभी लगता है कि यार अभी काम कम हो गया है या गला ख़राब है, एक महीने से गला ख़राब हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, कुछ भी होता है ना कभी यार, सिंगर्स लाइफ अलग अलग पैंतरे होते हैं हम सबके यार, तो आर्टिस्ट होते हैं, मूडी होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
She is always there and she is always there smiling and she is always there saying अरे इट्स ओके यार, डोंट वरी यार, कुछ और करते हैं, अभी नहीं हो रहा तो कुछ और करते हैं, ड्राइव पे चले जाते हैं, बाहर चले। वो एक जो है, अम, क्या कहते हैं ना कि motivation and constant pushing, she is always been there from the beginning.
मोटिवेशन, आपको हम्म, हम्म।
मतलब दिल्ली से, मतलब मैंने शुरुआत की थी, तो ये मुंबई में आने के बाद अब वो थोड़ा चैन, चैन से बैठती है, लगता है कि चल ठीक है अब ये कर रहा है, you know, now she, now she is happy that I am, I am very happy from within, I am very content that way कि मैंने अच्छा काम किया है।
<laughs>
तो for me I think she is been the reason for me to have worked so hard to get to where I am. हाँ, नहीं होती तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं नहीं करता जो, जो किया है, पर एक एक्स्ट्रा जो बोलते हैं ना, एक एक्स्ट्रा पावर, एक एक्स्ट्रा जो स्ट्रेंथ, एक एक्स्ट्रा जो इमोशनल बॉन्डिंग स्ट्रेंथ मिलती है उससे, वो कमाल की चीज़ होती है।
हम्म, हम्म। हम्म। ठीक है, शुरू से हमने देखा कि आप अपने तरह का संगीत चुनते रहे, अपने तरह के गाने चुनते रहे और वो सिलसिला अभी भी जारी है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हाल फिलहाल जो सबसे मजा आया हो किस गाने में, जो लगा कि हाँ एक एक्सटेंशन आपका और बड़ा है?
यार अभी बस मैंने एक, हाल ही में एक फिल्म की, विजय करके हैं म्यूजिक डायरेक्टर, नहीं पहला काम किया उनके साथ, और नई फिल्म अभी बस रिलीज़ होने वाली है, इश्क के परिंदे, उसका गाना है दिल तोड़ के जाने वाले, बहुत अच्छा गाना है, मतलब it's a very melodic song, थोड़ा अर्लियर जनरेशन का लगता है, लेकिन मुझे लगता है कि मैंने उस पर फील अच्छा कर दिया है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
और एज ए singer जब मैं अपने गाने सुनता हूँ, अ, सुर तो यार बेसिक होता है, लेकिन सुर के साथ तब मैं वहाँ एक उसको ढूंढता हूँ इमोशनल कनेक्ट, और जहाँ वो मिलता है ना मेरे को लगता है चलिए गाना मैंने अच्छा किया, अच्छा निभाया है, और उसी से मेरे को सुकून मिलता है।
हम्म। हम्म।
ये गाना मैं आपको जो बोल रहा हूँ, ये वाला हाल ही में ये किया है।
हम्म।
इससे पहले यारा रे फ्रॉम रॉय अंकित के लिए किया था, वो भी बहुत अच्छा लगा मुझे गाना।
हम्म। हम्म।
हालांकि अंकित ने मेरे को एक स्टाइलाइज थोड़ा करवाया है, उसने कहा कि सर आप ऐसे करो कोशिश, it's his style of singing.
हम्म। हम्म।
मैंने कहा ठीक है मैं ट्राई करता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि एज अ singer मेरी वॉइस जो है आप चाहते हैं तो I as a music director आप किस तरीके से मुझे गवाएं, मैं कोशिश तो करूँगा अगर मेरे अंदर है।
हम्म। बिल्कुल।
मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं ऐसे नहीं करूँगा, क्योंकि अगर है अंदर ट्राई तो करूँगा, क्योंकि इट्स योर सॉन्ग और आपकी विजन है, तो मैं उसमें I want to उसमें ऐसा मर्ज हो जाऊँ कि आपको लगे नहीं कि मैं हूँ, बस आपको एक वॉइस लगनी चाहिए, आपको लगनी चाहिए कि चाहिए यही मैंने सोचा था।
हम्म। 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 लेकिन आपके गानों में KK को लेकर लोगों की एक्सपेक्टेशन जो होती है वो बढ़ जाती है, और KK की आवाज़ सुनते ही लोग हाँ ये, ये गाना KK ने अजब सी अजब सी अदाएं हमने जब सुना, या कई ऐसे गाने थे जब तड़प तड़प सुनते थे तो हमें लगता था कि नुसरत साहब के बाद सुखविंदर की उस रेंज में कोई और आ गया है, तो अच्छा लगता है ये ऐसे कॉम्प्लीमेंट्स मिलना।
<laughs> हाँ हाँ। हम्म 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 जी हम्म हाँ हाँ हम्म बहुत अच्छा लगता है प्रशांत, मतलब आई थिंक हर आर्टिस्ट के लिए, चाहे वो एक्टर हो, singer हो, राइटर हो, कोई भी, कॉम्प्लीमेंट्स तो इज़ लाइक ऐसा लगता है कि हाँ हाँ हल्का हो जाता मन।
<laughs>
अच्छा मतलब उस पर चढ़ना ख़राब होता है, पर सुन के ना उसको थैंक यू सो मच करके उस पर मत हाँ मैं अब यूँ हूँ, वो तो ना अंदर अंदर मंडराता रहता है, वो गलत होता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
पर कॉम्प्लीमेंट जब मिलते हैं बहुत अच्छा लगता है मुझे। मतलब जैसे आप कहते हो कि लोग कहते हैं कि इसमें KK का गाना तो अच्छा होगा, तो मैंने कहा अच्छा मैंने ऐसा मुकाम हासिल कर लिया कि इतने सालों में मैंने जो गाने किए हैं उनको लगता है कि मैं जो गाना गाऊंगा वो अच्छा हो जाएगा। तो वो क्यों होता है?
हम्म।
वो इसलिए होता है क्योंकि एज ए singer ना तुम उसमें कोई छाप नहीं मारते हो, तुम उसमें कोई, मैं ही नहीं चाहता हूँ कि मुझे आप गाने में मुझे ढूंढें, आप ऐसा गाना में खो जाओ कि मैं आपको नज़र आऊँ कहीं पर भी उस पर, ठीक है ना।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
पर मैं उसमें कोई अपना छवि नहीं छोड़ना चाहता हूँ ऐसे कि, कि ये मेरा स्टाइल है यार, मेरा कोई स्टाइल नहीं है। एज फार I know मेरा कोई स्टाइल नहीं है, मेरा जो गाना है वही स्टाइल हो जाता है। अगर आप मुझे रोमांटिक गाना है तो मैं उसको वैसे ही गाऊंगा। और ये जो है कॉम्प्लीमेंट की जहाँ तक बात है, मुझे राजेश रोशन जी ने मुझे कहा था कि ठीक है, ये मैंने उनके साथ काम किया था काइट्स में,
हम्म।
दिल क्यों ये मेरा और ज़िंदगी दो पल की।
हम्म।
सबसे बड़ा कॉम्प्लीमेंट मुझे वही लगा था क्योंकि उन्होंने कहा था कि किशोर दा के बाद आज की जनरेशन में तुम्हारे साथ काम करने में बहुत मज़ा आता है।
वाह।
और मुझे उन्होंने, हाँ मेरा आइडल रह चुके हैं।
<laughs> आपके आइडल भी रहे किशोर।
और उस दिन मैं घर आके बहुत I got very emotional because for me I have बचपन से किशोर दा के गाने गाते हुए आ रहा हूँ, यू नो.
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
और कोई मुझे उनके साथ तुलना करे वो तो मुझे तो बहुत वो लगता है, लेकिन राजेश रोशन जी वो तो सीनियर रहे और उन्होंने मुझे कहा ऐसा, तो मुझे लगा कि अच्छा मैंने कुछ हासिल किया है।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
I am I am on the right track you know I am on the right track I am doing what
बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, वो एक उन्होंने एक ऐसे दौर भी देखा है और आज न्यू एज में भी लोगों को देख रहे हैं।
exactly एग्जैक्टली तो वो जो है ना, एक एक तो होता है ना कि मेरे को एक काम जो है ना बहुत सुकून से करता हूँ।
हम्म हम्म।
दिन में एक गाना हो तो अच्छा है, दो तो मैं बहुत कम करता हूँ, पर और दिन में भी वो भी हफ्ते में एक बार हो तो मतलब मेरे को सुकून से काम करता हूँ, मेरे को जल्दी नहीं है, काम है तो है, नहीं है तो नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब काम होता है ना तो उसको एंजॉय करना बहुत चाहता हूँ। मतलब ये नहीं कि मुझे ऐसा अभी मैं रिकॉर्डिंग पे जाऊँ और आ, कोई ऐसे करता नहीं है, मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ, रिकॉर्डिंग पे जाओ, अच्छा काम है यार, चलो एक डेढ़ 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 घंटा दो घंटा करते हैं, उसको करके निकलते हैं।
हम्म।
मेरे को लगता है कि गाना सीख लूँ, उसके बाद मैं उसके बाद टाइम वक्त बिताऊँ, एंजॉय करूँ।
बिल्कुल।
और ऐसा नहीं है कि ज़रूरी नहीं है कि आप कोई गाना को लेके आप छः घंटे बैठे तो आप उसका कोई स्पेशली हो जाएगा।
हम्म, बिल्कुल। <laughs>
Some songs talk to you in five minutes. गाना सुना और आपको पता है कि वो बॉस अंदर बैठ गया ऑलरेडी, क्योंकि वो उसमें कुछ बात है जो तुम्हें पसंद आ रही है एज एन आर्टिस्ट।
हाँ। हाँ हाँ।
कोई ऐसे गाने तो टाइम लगता है, वो उसमें कुछ गाना का ख़राब है नहीं, ऐसा नहीं, उसको तुमको अलाइन करना होता है, अपना माइंड स्टेट को है उसके साथ अलाइन करो और फिर उसको महसूस करो, बस उसी में वक्त लगता है।
हम्म। बिल्कुल। तो जब संगीत की बात हो, किशोर कुमार की बात हो, और जब रोशन साहब का इतना शानदार कॉम्प्लीमेंट हो, तो एक गाना किशोर दा का भी।
हम्म हम्म। हाँ ज़रूर यार, मतलब किशोर दा के तो बहुत सारे गाने हैं यार, मतलब हम्म, प्यार दीवाना होता है, मस्ताना होता है, हर खुशी से हर गम से बेगाना होता है, प्यार दीवाना होता है, मस्ताना होता है, हर खुशी से हर गम से बेगाना होता है।
<laughs> बहुत खूब, बहुत खूब।
ये गाना मैं ज्योति के लिए गाता था।
<laughs> ये बताइए कि आने वाले वक्त में हम क्या कुछ सुनने वाले हैं KK से, और क्या फिल्मों से अलग कुछ और भी प्लान कर रहे हैं?
प्रशांत, फिल्मों का सफ़र तो चलता ही रहेगा, मतलब ऐसा तो नहीं है कि मैं कहूँगा कि मेरे फिल्मों में नहीं करना है।
हम्म हम्म। हम्म।
आई एंजॉय द film, सारे म्यूजिक डायरेक्टर अपने फ्रेंड्स हैं, जब उन्हें लगता है कोई गाना है मेरे लिए वो मुझे बुलाते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
आ, जैसे अभी अंकित के लिए किया, यार अरे किया मैंने, उससे पहले आ, इंडिया वाले For Happy new year, और तूने मारी एंट्रियाँ, वो भी विशाल शेखर का कमाल गाना, वो अपने आ, कौन सी फिल्म थी यार वो, गुंडे, हाँ वो भी गाना चला।
हम्म। happy new year. हाँ। कुंडे।
अभी जो है ये दिल तोड़ के मैंने आपको कहा ना, ये फिल्म इश्क के परिंदे, इश्क के परिंदे, वो गाना बहुत अच्छा है।
हम्म हम्म, इश्क परिंदे परिंदे।
और एक और फिल्म आने वाली है, उसका नाम नहीं पता मेरे को यार, गाना बहुत अच्छा है।
हम्म हम्म।
म्यूज़िक डायरेक्टर है संजय है मेरे ख्याल में उनका नाम, वेरी ब्यूटीफुल सॉन्ग।
हम्म हम्म। हम्म,
अभी मैं जो है गाने कर रहा हूँ, महबूब भाई जो है उनकी लड़की म्यूज़िक डायरेक्टर स्टार्ट कर रही हैं, दो तीन फिल्में मेरे ख्याल में कुछ की नहीं है, उनके लिए मैं गाने वाला हूँ।
बिल्कुल। हाँ।
उसके अलावा I am doing something for Pranay Rizia,
हाँ हाँ।
और इसके सब अलावा मतलब ये तो फ़िल्मों का सफ़र है वो चलता रहता है, फ़िल्मों के गाने जो आते रहते हैं, फ़िल्मों का नाम मुझे मालूम नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पूजा भट्ट के लिए मैंने गाना किया है फॉर महेश भट्ट साहब, also have done a song.
हाँ हाँ।
तो फ़िल्में सब रिलीज़ होंगी तब पता चलता रहेगा यार, है।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैं इनका जो ट्रैक नहीं रखता हूँ, शुरू से नहीं रखता हूँ, मुझे पसंद नहीं है ट्रैक रखना कि क्या कौन से गाने किए हैं, कब आएगा, जब आएगा आएगा भाई, क्या पता कोई और किसी और की आवाज़ में डब हो जाए <laughs> और पता चले यार मेरा तो गाना ही नहीं है उसमें।
हम्म। हम्म।
तो मैं इन चीज़ों में वक्त ज़ाया नहीं करता हूँ। पर more importantly I am working on, अब जो है ना, जैसे पल किया मैंने 99, उसके बाद 2000 में एट, एट में मैंने अपना दूसरा एल्बम हम सफ़र, जिसके गाने मैंने खुद कंपोज किए थे, वो किए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब जो है फिर से थोड़ा सा एक रेस्टलेसनेस हो रहा है।
हम्म।
अब मेरे को लग रहा है कि वक्त है मेरे पास, मैं थोड़ा सा जो है आ, अपने अंदर जो है आर्टिस्ट को, इंडिपेंडेंट म्यूज़िक जो है, कंपोज़र जो है, जो आप जो भी कहना चाहते हैं, सॉन्ग राइटर जो भी है अंदर जो है, उसको मैं फिर से वापस I want to give that man inside me, give that guy place to come and please sit now let's make some music.
हम्म। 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 एक रीइन्वेंट करना। हाँ।
क्योंकि फिल्मों का जो स्पेस होता है ना वो अलग होता है। जब आप घुसे होते हैं ना उसमें तो आप गाने गाए जा रहे हो और शोज तो चलते रहते हैं, तो वो तो एक चलता रहेगा।
हाँ। हम्म।
जहाँ आप सोचो कि अच्छा ठीक है मेरे को यार अब थोड़ा सा ना निकल के इसमें करना है, वो अपने आप को तुम अपने यहाँ से कर लेंगे कर लेंगे, ये उसी के पोस्टपोन का चक्कर होता है।
हम्म। हम्म।
पर अभी मैं जो है बैठ के थोड़ा कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आ, अपने बैठ के कुछ little bit of composing, little bit of tinkering around music, not sense of कोई डायरेक्शन ऐसा सच नहीं है कि मैं क्या करना चाहता हूँ या किस टाइप के गाने, but I have begun that journey.
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
हाँ, I have begun that journey. I be very honest with you. अगर आप पूछें कि क्या कर रहे हो आप, किस टाइप के करोगे, मैं ज़ीरो, अभी तो मेरे को पता नहीं, but that journey is begun and I am very happy that I am on that track.
हम्म। हम्म। हम्म।
ये तो चलता रहेगा, लेकिन उसके अलावा और क्या, what what else can I offer my listeners?
हम्म।
क्योंकि ये ज़रूरी है कि मैं अपने अंदर का जो कलाकार आर्टिस्ट जो है, अलग जो है अंदर है, उसको भी मैं अपने दोस्तों, अपने जो लिसनर्स को सुनाऊं, जो उन्होंने मेरे एल्बम दो सुने।
बिल्कुल।
कभी मुझे बोलते हैं आपका एल्बम कर रहे हो सर, तीसरा तीसरा एल्बम कब कर रहे हो? अब एल्बम का भी खैर इस, इस वक्त तो दौर नहीं है क्योंकि प्रमोशन नहीं होती हैं ऑनेस्टली स्पीकिंग फिल्मों के, you know there not much of space there, but on your own if you can do something as a single और something I want to do and see which way it goes, कहाँ जाता है, क्या होता है, तो वो कोशिश पे हूँ इस वक्त।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। चलिए, उम्मीद करते हैं आपकी कोशिश और संगीत के साथ आपकी सोहबत लगातार बनी रहे और आप बेहतर और बेहतरीन बने। हमें बहुत मज़ा आया आपसे बातचीत करके और बहुत अच्छा लगा।
Thank you प्रशांत, बहुत मज़ा आया।
उम्मीद करेंगे कि आने वाले वक्त में KK की आवाज़ और ज़्यादा बुलंद हो और ज़्यादा लोगों तक पहुंचे।
अरे वाह, thank you.
तो KK, साफ तौर पर उनका कहना था कि संगीत के साथ उनके जो सफ़र की बात है, उनकी जो ताल्लुक की बात है, वो जुड़ी रहेगी और इसमें सुकून वो ज़रूर ढूंढते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा काम नहीं लेकिन चुनिंदा काम करते हैं। उम्मीद करते हैं हमें आपकी सुझावों का इंतज़ार रहेगा और साथ ही उम्मीद करेंगे कि आपको हमारी ये खास मुलाकात सिने लम्हे की पसंद आई हो। नमस्कार।